मित्रों नमस्कार। आज के अखबार में आपका फिर स्वागत है और आज भी कुछ महत्वपूर्ण खबरें लेकर मैं आया हूँ। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो चीन की तरफ से आ रही है। जो चीन दादागिरी कर रहा था, 9 दिसंबर को तवांग में उसने घुसपैठ की और उससे पहले 2020 में जो पूर्वी लद्दाख में घुसपैठ की थी और उसके बाद अभी सत्रहवें दौर की मीटिंग हुई थी core commander core commander level की, तो उसमें चीन ने डेपसांग और डेमचौक इन दो पॉइंट्स से पीछे हटने से मना कर दिया और उसके बाद से फिर ऐसा एक तनाव की सी स्थिति थी। लेकिन अब चीन के जो प्रधानमंत्री हैं वांग यी, उन्होंने बीजिंग में आज एक बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि बीजिंग विपक्षीय संबंधों की जो बीजिंग द्विपक्षीय संबंधों के स्थिर और मजबूत संबंध करने के लिए भारत के साथ काम करने को तैयार है। वांग यी ने कहा कि दोनों देश सीमावर्ती क्षेत्रों में स्थिरता बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध हैं, जहां 2020 से तनाव चल रहा है। ये बड़ी अच्छी बात उन्होंने कही कि 2020 से तनाव है और इन तनाव के कारण दोनों देशों की आर्थिक स्थिति पर बड़ा बुरा असर पड़ा है, क्योंकि भारत और चीन के बीच में जो व्यापार होता था उस व्यापार में कमी आई, क्योंकि कॉन्फिडेंस जब कम होता है तो व्यापार में भी कम होता है। भारत ने कुछ ऐसे उनके सामान थे, ऐसे उत्पादन थे जो भारत ने बैन किए और उनके जैसे जो ऐप थे, मोबाइल ऐप, उन बहुत सारे ऐप को बैन किया गया है। और जैसे हमारे देश में जो फार्मास्यूटिकल्स के लिए कच्चा माल आता था वो चीन ने कम कर दिया, तो दोनों देशों की तरफ से नुकसान हुआ था। तो अगर अब चीन इतने में ही सुधर जाता है और 2020 की पहले की स्थिति में आ जाता है तो मुझे लगता है कि जिस तरह से चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग भारत आए थे और गुजरात गए थे, प्रधानमंत्री ने उन्हें खुद झूला झुलाया था, तो अगर ऐसी स्थिति हो तो प्रधानमंत्री उनको फिर झूला झुलाएंगे या हमारे प्रधानमंत्री चीन जाएंगे तो वो वहाँ उनको झूला झुलाए। लेकिन कुल मिला के बात यह है कि जो सीमा पर तनाव है, तनाव कम होना चाहिए। और इसके अलावा चीन की जो दूसरी खबर है कि चीन में जो कोविड फैला हुआ है बी एफ सेवन, उसके कारण जो वहाँ महामारी मची हुई है, जो वहाँ बहुत बुरा हाल है, लोग सड़कों पर मर रहे हैं, हॉस्पिटलों में जगह नहीं है, सड़कों पर हॉस्पिटल के कॉरिडोरों में लोगों को लिटा रखा है। तो एक अनुमान तो ऐसा है, लोग कह रहे हैं वहाँ 35 करोड़ लोग संक्रमित हो चुके हैं और लाखों लोग मरे हैं, वहाँ कब्रिस्तानों में जगह नहीं मिल रही है, इस तरह की खबरें आई है। तो एक तो उसकी चुनौती है कि अपने देश की अर्थव्यवस्था कैसे संभाले और दूसरा जो वहाँ कोविड का जो महामारी ने जो वहाँ असर दिखाया है, उससे कैसे निपटे। तो उन्होंने भारत की तरफ़ हाथ बढ़ाया है, ये भी बहुत अच्छी बात है। अगर इसी अभी यहीं पर ही तनाव ख़त्म हो जाता है तो ये बहुत अच्छी बात होगी। दूसरा मित्रों, आज पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का जन्मदिन था और सभी पूरे देश ने उनको नतमस्तक होकर उनको श्रद्धांजलि दी। जो सदैव अटल उनकी जो स्मारक है, वहाँ सभी लोग गए थे। प्रधानमंत्री से लेके और सभी जो शीर्ष नेता थे सब गए और उन्होंने वहाँ श्रद्धांजलि दी और आज याद किया गया प्रधान पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को। आज उरी में सेना को बहुत बड़े पैमाने पर हथियार और गोला बारूद मिले हैं। जम्मू कश्मीर में बारामूला ज़िले के उरी सेक्टर में नियंत्रण रेखा पर ए के फोर्टी सेवन राइफलों, पाकिस्तान हथगोले और I love Pakistan लिखे हुए गुब्बारे सहित बहुत सारे सामान उनको मिले हैं। तो ये जो हमारी सेना की उन्नीसवीं इन्फेंट्री डिवीज़न है, उनके general officer commanding GOC major general Ajay Chandpuria ने मीडिया से बात की और उन्होंने बताया कि वहाँ से जो सामान मिले हैं उसमें कितना ज़्यादा सामान मिला है। देखिए, बरामद की गई वस्तुओं में आठ ए के फोर्टी सेवन राइफल, चौबीस A K seventy four rifle magazine, A K seventy four के seven point six two M M के six point five point six zero कारतूस और M M thirty M M की बारह चीनी पिस्तौल और चीनी पिस्तौल के चौबीस मैगज़ीन और तीस जो उनके एम एम चौबीस तीस एम एम की भी पिस्तौलें मिली हैं, दो सौ चवालीस कारतूस मिले हैं, नौ चीनी हथगोले मिले हैं, पाँच पाकिस्तानी हथगोले मिले हैं, इक्कीस गुब्बारे मिले हैं जिन पर I love Pakistan लिखा हुआ था। तो ये खतरा है कि बॉर्डर पर जिस तरह से माहौल बना हुआ है, उस माहौल के कारण चीज़ें हमेशा एक तनाव सा बना रहता है, वो तनाव पाकिस्तान ख़त्म नहीं करना चाहता। प्रचंड होंगे नेपाल के नए प्रधानमंत्री। जो नेपाल ने रविवार को तेज़ी से बदले घटनाक्रम में राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने सीपीए सीपीएन माओवादी सेंटर के अध्यक्ष पुष्प कमल दहल प्रचंड को देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। दिन भर में राजनीतिक घटनाक्रम के बीच प्रचंड ने विपक्षी सीपीएन, यूएमएल और अन्य छोटे दलों के समर्थन से नई सरकार गठन का दावा पेश किया था। संविधान के अनुच्छेद 76 के लिए राजनीतिक दलों को राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी द्वारा दी गई समय सीमा रविवार को समाप्त हो रही थी। सूत्रों ने बताया कि प्रचंड सीपीएन यूएमएल के अध्यक्ष केपी सिंह, केपी शर्मा ओली, राष्ट्र स्वतंत्र पार्टी के अध्यक्ष रवि लामिछाने, राष्ट्रीय प्रजातंत्र पार्टी के प्रमुख राजेंद्र लिंगडेन सहित अन्य शीर्ष नेताओं के साथ राष्ट्रपति कार्यालय गए और वहां उन्होंने दावा किया। पूर्व प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली के नेतृत्व वाले सीपीएन, यूएमएल, सीपीएन एमसी, राष्ट्र स्वतंत्र पार्टी और अन्य छोटे दलों ने महत्वपूर्ण बैठक हुई और उसमें उन्होंने प्रचंड को सरकार बनाने के लिए समर्थन दिया। 275 सदस्यीय प्रतिनिधि सभा में एक सौ पैंसठ सदस्यों के समर्थन का दावा किया गया है, जिनमें सीपीएन यूएमएल के 78, सीपीएल एनसी के 32, आरएसपी के 20, आरएसपी के 24, जेएसपी के 12, जनमत के 6 और नागरिक उन्मुक्त पार्टी के तीन सदस्य शामिल हैं। सूत्रों ने बताया कि रविवार को सरकार बनाने का दावा करने वाले एक सौ पैंसठ सदस्य सांसदों के हस्ताक्षर थे। सूत्रों ने बताया कि साठ वर्षीय प्रचंड को नए प्रधान के रूप में नियुक्त करने के लिए सीएम निवास स्थित राष्ट्रपति कार्यालय में एक प्रस्ताव पंजीकृत किया गया और वहां उन्होंने दावा किया। इससे पहले आपको पता होगा कि जो दो देउबा हैं वो प्रधानमंत्री हैं अभी, तो वो दोबारा प्रधानमंत्री बनना चाहते थे। उनका प्रचंड के साथ गठबंधन था, लेकिन प्रचंड ने उनसे जाकर कहा था कि वो खुद प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, तो देउबा ने अपनी इच्छा व्यक्त की है। तो इसके कारण उन्होंने देउबा को छोड़कर बाकी दलों से गठबंधन कर दिया और नए राष्ट्र प्रचंड ने प्रधानमंत्री हो गए। मित्रों, कोरोना का असर पूरे दुनिया में फैल रहा है, भारत में भी इसका असर है। देश में 227 नए मामले आए हैं और जो 24 घंटे में ये मामले आए हैं इनमें उपचाराधीन मरीजों की संख्या 3424 हो गई है। लेकिन सबसे जो खतरनाक है कि जो आठ ज़िले हैं देश के, वो उनमें थोड़ा सा टेंशन है कि वहाँ केसेस बढ़ रहे हैं। ये जो चार ज़िले हैं इनमें जो अरुणाचल का लोहित, मेघालय का री-भोई, राजस्थान का करौली और गंगानगर, तमिलनाडु का डिंडीगुल, उत्तराखंड का नैनीताल, हिमाचल का कुल्लू, यहाँ संक्रमण की जो दर है वो ज़्यादा है, पाँच प्रतिशत से ज़्यादा है। इसलिए इन ज़िलों में जो आठ ज़िले हैं इनमें थोड़े से टेंशन है, अब यहाँ सरकार को ध्यान देना पड़ेगा। हालाँकि जो एम्स के पूर्व डायरेक्टर हैं डॉक्टर रणदीप गुलेरिया, उन्होंने कहा कि अप्रत्याशित वृद्धि नहीं है, इसमें डरने की बात नहीं है। और दिल्ली की हम देख लें तो दक्षिण दिल्ली, दक्षिण पूर्वी दिल्ली ज़िले में संक्रमण 1.13 प्रतिशत है, गोवा में 1 पॉइंट, दक्षिण गोवा में 1.10 है, उत्तरकाशी में उत्तराखंड में 2.67 है। तो इस तरह से ये जो परसेंटेज है ठीक है, जहाँ पाँच परसेंट से ज़्यादा होता है वहाँ थोड़ी सी खतरा हो जाता है। उसके अलावा मित्रों असम के एनआरसी डेटा के में छेड़छाड़ का खतरा है। कैग की रिपोर्ट में कहा गया कि नागरिक दस्तावेज को अद्यतन करने की प्रक्रिया के दौरान डेटा एकीकरण और उसमें सुधार करने से संबंधित सॉफ्टवेयर उपयुक्त रूप से विकसित नहीं कर पाने के कारण भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कैग ने असम की राष्ट्रीय नागरिकता पंजीकरण में डाटा से छेड़छाड़ के खतरे के प्रति आगाह किया है। मंगलुरु में दुकानदार की हत्या, निषेधाज्ञा लागू। शीजान चार खान चार दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। आपको याद है एक तुनिशा एक्टर थी, 21 साल की इसकी उम्र है, इसके बॉयफ्रेंड हैं शीजान, उसने उसको आत्महत्या करने के लिए मजबूर किया और उसने आ, सेट पर ही, जिस सेट पे शूटिंग चल रही थी उसी सेट से वो टॉयलेट के लिए गई थी, वॉशरूम के लिए, और वहाँ उसने आत्महत्या कर ली थी। तो जब ये पूछताछ हुई तो पता लगा कि जो अभिनेता शीजान खान है वो उसको तंग कर रहा था, उसने उसको मजबूर किया आत्महत्या करने के लिए और आईपीसी की धारा 306 आत्महत्या के लिए उकसाने का इस पर मामला दर्ज कर लिया गया है और उसको आज चार दिन की पुलिस हिरासत में लगाया लिया गया है। अवैध धर्मांतरण कार्यक्रम आयोजकों से भिड़े ग्रामीण। उत्तरकाशी में, उत्तराखंड में देवगढ़ में एक कार्यक्रम के आयोजकों पर ग्रामीणों ने अवैध धर्मांतरण का आरोप लगाया और आयोजकों के साथ उनकी झड़प हुई। कार्यक्रम में ईसाई समुदाय के धर्मगुरु शामिल हुए थे। अधिकारियों ने यह जानकारी दी है। पुरोला थाना प्रभारी कोमल सिंह रावत ने रविवार को बताया कि आशा और जीवन केंद्र नामक मिशनरी संगठन ने लोग वो लोग आज एकत्रित हुए थे, चूँकि आज क्रिसमस भी है, तो ग्रामीणों ने कहा कि वहाँ पे धर्मांतरण करा रहे। रही बात तो सच है कि उत्तराखंड में तो बहुत बड़े पैमाने पर धर्मांतरण हो गया है।
मेट्रो की पटरी पर ड्रोन गिरा, सेवा बाधित हो गई है। दिल्ली की मेट्रो मैजेंटा लाइन के असोला बिहार शाहीन बाग से बॉटनिकल गार्डन के बीच मेट्रो ट्रैक पर रविवार दोपहर चिकित्सा सामग्री ले जा रहे एक ड्रोन के गिरने से करीब आधे घंटे तक सेवा बाधित रही। अधिकारियों ने यह जानकारी दी है। ड्रोन असोला बिहार के पास मेट्रो ट्रैक पर गिरा, जिसके कारण मेट्रो ट्रेनों को बीच रास्ते में रोक दिया गया, जिससे कि यात्रियों में अफरा तफरी मच गई। दिल्ली पुलिस, सीआईएसएफ और डीएमआरसी के कर्मचारी तुरंत हरकत में आ गए और उन्होंने तुरंत इलाके में वहाँ पहुँचे और ड्रोन को पटरियों से हटाया ताकि सेवाएँ चालू हो सके। भारत ने बांग्लादेश से पहला दूसरा टेस्ट भी जीत लिया और टेस्ट सीरीज भी जीत ली है। श्रेयस अय्यर और रविंद्रन रविचंद्रन अश्विन ने विषम परिस्थितियों में धैर्य और प्रति प्रतिबद्धता का अनूठा उदाहरण पेश करते हुए आठवें विकेट के लिए इकहत्तर रन की अटूट साझेदारी करके भारत को बांग्लादेश के खिलाफ दूसरे और अंतिम टेस्ट में मैच जिता लिया। तीन विकेट से जीत गए, 145 रन नहीं बन पा रहे थे, इनसे बड़ी मुश्किल हो रही थी। पहला मैच एक सौ अट्ठासी रनों से जीते और दूसरे मैच 145 रनों की जो आपको लक्ष्य दिया गया था आप नहीं कर पाए थे, बहुत मुश्किल से जीते। तो मित्रों, आज इसके अलावा जो कुछ महत्वपूर्ण खबरें हैं उनमें उनमें सभी आज पूरे देश भर में अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि दी गई। चाहे वो नीतीश कुमार, चूँकि नीतीश कुमार को वाजपेयी बहुत पसंद करते थे तो बिहार में उन्होंने श्रद्धांजलि दी और कहा कि वाजपेयी को कभी भुलाया नहीं जा सकता है। राष्ट्रपति मुर्मू आज से तेलंगाना की पाँच दिवसीय दौरे पर चली गई हैं और एल शिक्षकों की रिटायरमेंट उम्र पैंसठ साल उत्तर प्रदेश सरकार को आदेश दिया गया है। इलाहाबाद उच्च हाईकोर्ट ने कहा है कि जो लखनऊ विश्वविद्यालय के शिक्षक हैं उनकी उम्र बासठ साल से बढ़ाकर पैंसठ वर्ष कर दी जाए। जजों के सेवानिवृत्ति उम्र बढ़ी तो कर्मचारी भी कर सकते हैं मांग। न्याय विभाग ने एक संसदीय समिति को बताया है कि उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र बढ़ाने से बेहतर काम नहीं करने वाले न्यायाधीशों की सेवा के वर्षों का विस्तार हो सकता है और सरकारी कर्मचारियों द्वारा भी इस तरह की मांग हो सकती है। यानी जो लोग काम नहीं कर रहे हैं वो भी फिर उनकी भी उम्र बढ़ानी पड़ेगी और कर्मचारी भी डिमांड करेंगे। तो अच्छा है कि जितनी उम्र अभी है, अभी बासठ साल है तो बासठ साल रहने दो आप। सुप्रीम कोर्ट में पैंसठ साल हो गई है।
मोदी को न्यू इंडिया का पिता बताना उसका अपमान, राउत ने कहना। ये हमने पिछली बार भी चर्चा की थी इसको लेके कि जो देवेंद्र फडणवीस की पत्नी है उन्होंने मोदी को न्यू इंडिया का पिता कहा था, तो ये वाकई शर्मनाक था, इसका ऐसा नहीं कहना चाहिए। पाक को धन देने की इच्छुक है अमेरिका। अफगानिस्तान से अफगानिस्तान से हमले रोकने को लेकर बोले बिलावल भुट्टो, पाक को धन देने को इच्छुक है अमेरिका, क्योंकि अफगानिस्तान में जो हमले हो रहे हैं उन हमलों को रोकना है, क्योंकि तालिबान हमला कर रहा है, तो उसके लिए अगर अमेरिका धन देगा तभी पाकिस्तान कर सकता है, नहीं तो पाकिस्तान की बहुत बुरी स्थिति है। तो मित्रों, प्रति व्यक्ति आय के मामले में एक सौ सत्तानवे देशों की सूची में एक सौ बयालीसवें स्थान पर भारत है। विकसित देश बनने के लिए अगले दो दशक तक हासिल करनी होगी आठ से नौ फीसदी सतत विकास दर। तो ये जो रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर हैं सी रंगराजन, उन्होंने कहा कि अभी जो भारत है प्रति व्यक्ति आय के मामले में जो एक सौ सत्तानवे देश हैं उनमें एक सौ बयालीसवां देश है भारत, यानी हम अभी बहुत गरीब हैं, बहुत पीछे हैं। उत्पादों के रिपेयरिंग खुद ही कर सकेंगे उपभोक्ता। नए साल में भी मिला जुला रहेगा रोजगार का परिदृश्य। नए साल में इस्पात क्षेत्र के प्रोत्साहन पर होगा सरकार का खास ध्यान। क्या कोविड में, क्या 2023 में कोविड महामारी इंडेमिक हो जाएगी? तो मित्रों, आज के लिए इतना ही। कल फिर मुलाकात करेंगे। कुछ आकर सुझाव हो आपके तो ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए नमस्कार। Thank you very much.